हेलो बच्चों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं कक्षा बारहवीं के लिए जो है cbse के अंतर्गत एनसीईआरटी के बुक के जो है political science के चैप्टर नंबर चार, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। इस चैप्टर में alternative centre of power का है, जिसमें सत्ता के विकल्प केंद्र के रूप में है। ये चैप्टर काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसके अंतर्गत हम कुछ क्वेश्चन को लेंगे जो कि एग्जाम व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा और ये क्वेश्चन पे हम प्रकाश डालेंगे और जानेंगे हर एक छोटे छोटी बात और इस हर एक बात के जो है विस्तार पूर्वक समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले एक बात जो मैं हमेशा कहता हूँ, जिसको आपको सोचना भी चाहिए, विचार भी करना चाहिए, इवन अमल भी करना चाहिए, वो ये है
कि जब भी वीडियो देखिए पूरा देखिए, क्योंकि अधूरा जानकारी सदैव खतरनाक होता है। साथ में एक इंपॉर्टेंट बात ये भी रहता है, अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि दोस्तों लाइक कीजिएगा तो बनाने वाले का मनोबल बढ़ता है, सब्सक्राइब कीजिएगा तो इससे ये होता है कि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँगा उसका नोटिफिकेशन आपको समय रहते मिल जाएगा। और देखिए शेयर का मतलब ये होता है कि आपके थ्रू ना जाने किन बच्चों को हेल्प मिल जाए, ये आप भी नहीं जानोगे, इसलिए जो है आप शेयर ज़रूर करो, ठीक है। व्हाट्सएप स्टेटस पे भी लगाओ। दोस्तों Tripan study centre जो कई मानने में बहुत से बच्चों के लिए हेल्पफुल है, चाहे वो एट्थ क्लास हो, नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ हो, चाहे वो एन आई एस बोर्ड के बच्चे हों, ठीक है, चाहे बी ए एम ए के बच्चे हो, सभी क्लासों के लिए कुछ ना कुछ जो है Tripan study centre में उपलब्ध है। तो इसलिए आपके लिए ज़रूरी है कि आप सब्सक्राइब करके इसको चैनल को जो है सेव कर लो, नहीं तो बाद में अगर रिसर्च करोगे तो शायद आपको ये चैनल प्राप्त ना हो। तो इसलिए सोचना नहीं, विचार नहीं करना है, सब्सक्राइब करके जो है अपने पास सेव करना है। दोस्तों ये तो बात था आपके लिए, लेकिन आप देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है।
यहाँ पर जो हम आप करने जा रहे हैं चित्रों के अंतर्गत जो है क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो उसी के अंतर्गत जो है हमने आपके समक्ष एक चित्र रखा है जो आपको हर एक किताब में मिल ही जाता है। इस चित्र के अंतर्गत कई क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में, जिसको समझना काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो चित्रों के अंतर्गत भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये बहुत ज़रूरी रहता है। Tripan study centre सिर्फ बच्चों के लिए मदद के लिए बनाया गया है, हेल्प के लिए बनाया गया है, इसलिए जो भी आपको प्रॉब्लम आती है उसका हम सोल्यूशन यहाँ करने की कोशिश करते हैं। जैसे आपको पता ही है कि ये बॉल है, दीवार है जो बढ़ता ही चला जा रहा है, और ये दीवार चाइना का है, ठीक है, जिसको जो काफ़ी अजूबों में से जाना जाता है। तो ये दीवार जो है बढ़ता जा रहा है। बढ़ने का मतलब होता है कि हर देश पे जो है इसका वर्चस्व बढ़ता चला जा रहा है। तो ये ड्रैगन भी कुछ बहुत कुछ कह रहा है, लेकिन सबसे पहली बात तो ये होगा कि ये ड्रैगन के अंतर्गत एग्जामिनर ने हमसे क्या क्या क्वेश्चन पूछे हैं। जब तक हमें क्वेश्चन नहीं पता होगा तब तक हम उसका आंसर देने में सक्षम नहीं हो पाएंगे। तो डायग्राम के तो आपने देख ही लिया होगा कि ये ड्रैगन का है जो बढ़ रहा है और उसको एक बंदा जो है रोकने की कोशिश कर रहा है। तो इसी के अंतर्गत चलिए देखते हैं कि एग्जामिनर ने हमारे लिए कौन कौन से क्वेश्चन छोड़ दिया है इस ड्रैगन के अंतर्गत। The study of cartoon give the below answer following question. This is a question here, study of a cartoon and give the answer. First of all, here give to country does the given a cartoon refer. The first question is the most important here. Gives a country does the given cartoon refer to here. There is a country refer to the China. China is the most important country is growing to the here. And identify the two symbol in this cartoon which has given to the clue about the related country. There is the Great Wall, Great Wall of Dragon. There is the identify two symbol in their cartoon which have given to their clue about the related of country. There are Great Wall of China. There is a dragon. The Great Wall and the dragon, there is symbol of here China. And the next question, where does the cartoon plays a relative country in the international power politics? You know that the cartoon depth there are economical rise of China. The economical rise of China, there is show here the dragon and Great Wall. There are dragon and Great Wall, they are mix each other and the symbol of economical rise of China. This is the most important cartoon study here. देखिए, जो हमने कार्टून का स्टडी किया, हमने बहुत कुछ जान लिया कार्टून को देखते ही। लेकिन मैंने जैसे आपको कहा था कि कार्टून को देखने से कुछ नहीं होगा। सबसे पहली बात तो ये है कि एग्जामिनर ने क्या-क्या क्वेश्चन हमें इसके अंतर्गत पूछ लिया है। और जनरली सी बात है, एग्जामिनर तीन ही क्वेश्चन पूछता है, जो कि यहाँ पर भी दर्शाया गया है। पहला क्वेश्चन दोस्तों यही होता है कि दिया गया कार्टून किस देश का संदर्भ देता है। तो जैसा कि आपको पता ही है कि ये जो दिखाई गई चित्र है, जनरल सी बात है कि ये चीन का ही हो सकता है। ठीक है, ये चीन का ही हो सकता है क्योंकि चीन की तरह ही लग रहा है। और आपको पता है कि चाइना का ही ऐसा है क्योंकि ड्रैगन हम उसी के नाम से जानते हैं। ड्रैगन जो दर्शाई गई है, आपको फेस जो आपको ड्रैगन का दिखाया गया है वो चाइना का ही है, इसलिए चीन ये दिखा दे रहा है। और इवन कि आपको देखो चाइना के साथ बॉल को भी खींचता हुआ नजर आ रहा है। ठीक है, जो ड्रैगन है बॉल को बॉल के साथ उसको अटैच कर दिया गया है। तो जनरल सी बात है कि ये बॉल किस देश का है, आपको पता है कि सात अजूबों में जो है एक अजूबा ये भी है।
तो ग्रेट वॉल ऑफ़ चाइना, ठीक है, आपको पता है कि अगर हम अंतरिक्ष से भी देखें तो ग्रेट वॉल ऑफ़ चाइना जो है बहुत आसानी से दिख जाता है। तो इसलिए इसको जो है अजूबों में से रखा गया है। बेशकली इसको जो है उस समय बाहरी हमलों से बचाने के लिए बनाया गया, लेकिन आज इसका महत्व और बढ़ गया है। और चाइना जो है दो चीज़ के लिए जाना जाता है, एक ड्रैगन के लिए जाना जाता है और एक ग्रेट वॉल ऑफ़ चाइना के लिए जाना जाता है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि ये चीन का है। तो पहले का तो आंसर हमारा क्लियर हो गया कि दिया गया कार्टून किस देश का संदर्भ देता है, तो वो है चीन का। अगला क्वेश्चन यही पूछा गया है कि इन कार्टूनों में दो प्रतीकों के पहचान में जिनमें आपके संबंध देश के बारे में सुराग मिला है। देखिए, हम सुराग में तो साफ बात कर चुके हैं कि ये जो है एक बॉल को दर्शाया गया है और एक क्या दर्शाया गया है, एक ड्रैगन को। तो इसका आंसर तो साफ हो गया कि इन कार्टूनों में दो प्रतीक पहचान जिनके हम देशों के बारे में जाने हैं, वो जनरली सी बात ग्रेट वॉल ऑफ चाइना है और ड्रैगन को दर्शाया गया है। तो इसका आंसर भी हो गया कि महान दीवार होगा, यानी ग्रेट वॉल ऑफ चाइना और ड्रैगन दर्शाया गया है। तो कहते हैं दोस्तों, अगर आप अच्छे से अध्ययन करोगे ना तो बहुत ही आसानी से आपको आंसर भी मिल जाता है। अगर तीसरे क्वेश्चन की बात करें तो कार्टून संबंधित देश के अंतर्राष्ट्रीय सत्ता राजनीति कहाँ रखता है, यानी ये ड्रैगन किस क्यों दिखाया गया और इसको क्या दिखाने की कोशिश किया गया है। तो जर्नल सी बात है, आपको पता होना चाहिए कि चाइना जो है, क्योंकि हम जो ये चैप्टर किए हैं सत्ता के वैकल्पिक केंद्र यानी अल्टरनेटिव सेंटर ऑफ पावर, तो उसमें जो है चाइना बहुत ही फास्ट तरीके से इकोनॉमिक अर्थव्यवस्था को बढ़ाया है। तो यही बात यहाँ पर ये बॉल भी दर्शा रहा है और ड्रैगन भी दर्शा रहा है कि चाइना के जो अर्थव्यवस्था है बहुत तेजी से जो है बढ़ रहा है, यानी कार्टून में चीन के आर्थिक उत्थान के दर्शाया गया है। तो आप समझ सकते हो कि जो ये कार्टून है, कार्टून में ये दर्शाया गया है कि जो चीन के आर्थिक उत्थान को इसमें बखूबी दर्शाया गया है और ये बहुत ही तेज़ी से बढ़ता हुआ इकोनॉमिक्स को दिखाया गया है, जिसको रोकना बहुत देशों के लिए बहुत कठिन कार्य है, चाहे वो यूरोपियन यूनियन हो या यूरोपीय संघ हो, चाहे अमेरिका हो, उसके लिए भी बहुत ही आज टेढ़ी खीर नज़र आ रही है, क्योंकि चाइना बहुत ही फास्ट ग्रोथ से जो है अपने प्रोडक्ट पूरे विश्व में फैला रहा है। तो ये कार्टून से आप समझ गए होंगे कि ये चीन, चीन देश का है और इसमें प्रतीक जो लगाई गई है वो ग्रेट वॉल ऑफ चाइना और ड्रैगन को यूज़ किया गया है। और इस कार्टून में किस बात की तरफ दर्शाया गया है, कार्टून में चीन के आर्थिक उत्थान को दर्शाया गया है कि ये बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। दोस्तों इसी के साथ हमारा ये क्वेश्चन भी खत्म हो जाता है। इवन कि सारे क्वेश्चन के जो सिलसिले चल रहे थे वो भी इस चैप्टर का खत्म हो जाता है। हम अगले चैप्टर में मिलेंगे अगले क्वेश्चन के साथ, तो आप बने रहे Tripan study centre के साथ और जितना हो सके इसको शेयर कीजिए। शेयर करने की भावना दोस्तों इग्नोर मत कीजिएगा, जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए। अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे थे, पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, अगर समझ में अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लीजिए, क्योंकि एग्ज़ाम तक आपको बहुत कुछ इसमें मिलने वाला है। और Tripan study centre general सी बात है कि यहाँ एट से एम ए तक बच्चों के लिए बहुत काफ़ी मददगार है। कहते हैं इसमें बहुत से टीम लगे हुए हैं जो आपके लिए हमेशा कार्यरत हैं। तो सोचिए नहीं, विचार ना कीजिए, चलो सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में अवश्य सेव कीजिए।